नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। चार राज्यों के आए चुनाव परिणाम ने राजनीतिक विश्लेषकों और पंडितों के सारे अनुमान फेल कर दिए हैं। सबसे चौंकाने वाला नतीजा मध्य प्रदेश का है, जहां पर bjp 160 के पार चली गई है। किसी ने अंदाजा नहीं लगाया था। एग्जिट पोल में कुछ एजेंसियों ने इस तरफ इशारा जरूर किया था, लेकिन जो 160 के पार bjp को दे रही थी वो राजस्थान और छत्तीसगढ़ में हरा भी रही थी। इसलिए कह सकते हैं कि एग्जिट पोल सटीक नहीं बैठा। अब सबसे बड़ा सवाल है कि bjp ने जो इतना बड़ा बहुमत हासिल किया है, इसके बाद मध्य प्रदेश का CM कौन होगा, मामा Shivraj Singh Chouhan या कोई और? चार बार वो मुख्यमंत्री रह लिए। bjp के केंद्रीय नेतृत्व ने पहले ही स्पष्ट कर दिया था कि इस बार pm modi और कमल के नेतृत्व में चुनाव होगा। CM रहते हुए Shivraj Singh Chouhan को आगे नहीं किया गया। छत्तीसगढ़ में भी कोई नेतृत्व नहीं दिया गया और न ही राजस्थान में, यानी कि पीढ़ीगत बदलाव की तैयारी। इसमें मामा बीच में वे बैठ रहे थे, लिहाजा तरीके से उनको किनारे किया गया। अब माना जा रहा है कि जो ये भारी बहुमत मिला है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करिश्माई नेतृत्व का नतीजा है, लेकिन मामा शिवराज की भी इसमें अहम भूमिका मानी जा रही है। लाडली बहना योजना ने कमाल किया है। बताया जा रहा है कि महिलाओं की जो लाइन लगी थी वोट देने के लिए, उसमें लाडली बहना योजना का जादू सिर चढ़ के बोला है। जो Shivraj Singh Chouhan ने इमोशनल अपील की थी कि मामा चला जाएगा, भाई चला जाएगा, बहुत याद आएगा, उसने भी कहीं न कहीं काम किया। फिर क्या वहाँ पर नेतृत्व परिवर्तन होगा या मामा ने जो मेहनत किया है उसका इनाम मिलेगा? तो आपको बता दें कि इस चुनाव के ठीक छः महीने बाद लोकसभा का चुनाव है और bjp के लिए लोकसभा का चुनाव और विपक्ष के लिए भी बहुत मायने रखता है। विपक्ष जहां जोर लगाएगा pm modi को हटाने के लिए, वहीं bjp ने 400 पार का अभी से नारा दे दिया है। ऐसे में bjp का नेतृत्व और संघ के भीतर से जो खबरें आ रही है कि Shivraj Singh Chouhan को पांचवी बार मुख्यमंत्री बनने का मौका दिया जाना चाहिए, बेशक लोकसभा चुनाव के बाद उन्हें केंद्र में कोई जिम्मेदारी दी जा सकती है, यानी कि मामा के सिर एक बार फिर से ताज सज सकता है। वजह ये मानी जा रही है कि मामा के कामों ने भी इस जीत में अहम भूमिका निभाई है और वो वहाँ पर लोकप्रिय है।
दूसरा सवाल ये है कि यदि मामा नहीं तो फिर कौन?
ऐसे में jyotiraditya
scindia, जो कि कांग्रेस से बगावत करके bjp के साथ आए। 2018 में bjp मध्य प्रदेश में चुनाव हार गई थी। डेढ़ साल तक कमलनाथ मुख्यमंत्री रहे। सिंधिया को सम्मान नहीं मिला, उन्होंने बगावत करके bjp का दामन थामा, अपने साथ विधायक लेकर के आए और कमलनाथ की सरकार चली गई। एक बार फिर से Shivraj Singh Chouhan मुख्यमंत्री बने थे। स्वाभाविक सी बात है कि jyotiraditya scindia के पास उम्र भी है, अनुभव भी है और जनाधार भी है, लिहाजा वो मुख्यमंत्री बनना चाहेगा। और जिस तरीके से हिमंता बिस्वा शर्मा को असम में बागडोर दी गई, ऐसा भी नहीं है कि बाहर से बाहर आने वालों को बागडोर नहीं दी जा सकती। दूसरा बड़ा नाम kailash vijayvargiya का है। जब उन्हें इंदौर वन से लड़ाया गया तब उनका एक बयान आया था कि वो चुनाव नहीं लड़ना चाहते थे। फिर जब वो मशगूल हुए, चुनाव प्रचार में जुटे, तो ये भी कह दिया कि सिर्फ विधायक बनने के लिए केंद्रीय नेतृत्व ने उन्हें नहीं भेजा है, यानी कि मुख्यमंत्री के वो भी दावेदार। तीसरा बड़ा नाम केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर का है। तोमर को एमपी में चुनाव प्रबंधन समिति के संयोजक बनाए जाने के बाद से इनके नाम की चर्चा चल निकली थी। केंद्रीय मंत्री होने के बावजूद उन्हें चुनाव लड़ने के लिए केंद्र ने भेजा, तभी से लगने लगा था कि उनकी बारी आ सकती है। चौथा नाम प्रदेश अध्यक्ष बी डी शर्मा का भी लिया जा रहा है कि उनको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। एमपी की राजनीति में छुपा रुस्तम साबित हो सकते हैं। हालांकि उन्हें विधानसभा चुनाव नहीं लड़ाया गया है, जैसे कि सिंधिया को नहीं लड़ाया गया। चुनाव प्रचार के दौरान कई बार ऐसे संकेत मिले जिसकी वजह से उनके नाम की चर्चा होती है। प्रचार के दौरान बी डी शर्मा के साथ pm modi की बातचीत, कानाफूसी से भी एमपी की राजनीति में महारथियों को लेकर के अटकलें लग रही। bjp ने इस बार प्रहलाद सिंह पटेल को भी चुनाव मैदान में उतारा और वो केंद्रीय मंत्री है। अटल बिहारी वाजपेयी से लेकर के नरेंद्र मोदी की सरकार में वो मंत्री रहे हैं, अभी भी वो मंत्री हैं। शिवराज चौहान के बाद प्रदेश में वो सबसे बड़े ओबीसी नेता है, ये उनके लिए सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। उनकी भी दावेदारी मजबूत है। इसी तरह आदिवासी वोटरों को साधने के लिए bjp एमपी में नया दाव खेल सकती है। मध्य प्रदेश में सैंतालीस विधानसभा सीटें आदिवासियों के लिए आरक्षित है। केंद्रीय मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते को CM बनाकर छत्तीसगढ़ और झारखंड आसपास के कई राज्यों के आदिवासी वोटों पर वो बढ़त ले सकती है।
नाम तो अभी तक वहां के गृह।
मंत्री रहे न, narottam mishra का भी लिया जा रहा था। हिंदुत्व वाला उनका चेहरा था और तेवर था, लेकिन वो दतिया से इस बार चुनाव हार गए हैं। इस तरीके से Shivraj Singh Chouhan की भी दावेदारी मजबूत है और किन्हीं वजहों से बदलने का फैसला होता है तो फिर ये पाँच छः नाम है जो हवा में तैर रहे हैं। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.